सरसुराल सिमर का फेम दीपिका ककर ने 21 जून को बेटे रुहान को जर्ण दिया था अब वो एक महीने 10 दिन का हो गया है उसके आने से घर की रौनक दुगनी हो गई है हर कोई उससे मिलने के लिए आ रहा है तौफ भिजबा रहा है जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आक्ट्रेस की मा रेनू उन्ही की बिल्डिंग में रहती है वो अपने पती से अलग हो चुकी है वहीं अब लंबे समय बाद उनके पती भी नजर आए है वो अपने नाती को देखने के लिए शोईब के आशियाना में पहुँचे जिसकी जहलक आक्टर ने अपने प्लेटिस्ट व्लॉग में दिखाई दरसल शोईब इबराहिम अपने यूट्यूब चानल पर डेली व्लॉग्स अप्लोड करते हैं इस बार भी किया उन्होंने अपने ससुर की जहलक दिखाई वो वहाँ अपने नाती रुहान से मिलने के लिए पहुचे थे वीडियो में दीपिका के पापा बच्चे को गोद में लेकर खिलाते हैं वो कहते हैं छोटू जी देखो मोटू जी की तरफ ये खाना नहीं देते बहुत खराब लोग हैं साथ ही अक्टरस की बच्पन के दिनों को याद करते हैं एक्टर को बताते हैं कि उनकी लाड़ ली क्या-क्या शयतानिया किया करती थी, कैसे घरवालों को परिशान किया करती थी फिर ब्लॉग में एंट्री होती है दिपिका की सास यानि की शुईप की मा की वो जब आती है तो एक्टरिस के पिता अपनी समधन से हाथ जोड कर कहते हैं कि आपको बहुत-बहुत बधाई वो भी रिप्लाई करती है कि आपको भी मुबारक हो फिर दिपिका के पापा कहते हैं कि आपका तो प्रोमोशन हो क्या आप तो दादी बन गए और वो दादा बन गए वही मैं नाना बन गया इसके बाद वो रुहान से मिलकर जाने की तयारी करते हैं और शोएब उनको अपना नया घर दिखाते हैं दिपिका ककर ने इटाइम्स को एक बार इंटरव्यू में बताया था कि वो तूटे हुए घर से आती है अक्रस के मताबिक उनके पेरेंट्स ने उनके लिए सब कुछ किया अपने पूरी जिम्मेदारी निभाई लेकिन पेरेंट्स का आपसी रिष्टा सही नहीं था उन्होंने कहा कि परिवार में हुई दिक्कतों का असर उनकी पॉस्नल लाइफ पर भी पड़ा इसी वज़े से आज उनके कोई दोस्त नहीं है उनके मम्मी पापा का तलाख हो चुका है इतना ही नहीं आक्रस की पहली शादी भी तूट चुकी है बिल क्या कहना है आपका दीपिका ककड के पापा कुली कर हमें कॉमेंस के जरी ही सरूर बता है